हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं से निकल गई थी और अपने चार साल के बेटे जगत को पीछे छोड़ गई थी उसने जाते जाते एक आखरी बार अपनी ननत कंचन गुलेरिया ससुर अचोड गुलेरिया और सास पारवती गुलेरिया को देखा और फिर बाहर निकल गई अपने घर से दूर अपने अंदर के समेटे हुए दर्द से तूर लेकिन उस रात उसका उठाया ये एक कदम आगे कई जिन्दगियां तबाह करने वाला था मेखा गुलेरिया ने एक कदम क्यूं उठाया था वो आखर कैसी जी रही उसके साथ ऐशा क्या हुआ था जिसकी वजह से उसने अपनी ही जान लेने के बारे में सोचा क्या उसरात मेखा गुलेरिया ने आत्मत्या करने के अपने फैसले को अशाम दे दिया था इस रात से पहले दिन के उजाले में आखिर मेखा गुलेरिया के साथ ऐसा क्या हुआ था कि वो इस तरह का कठोर कदम उठाने जा रही थी जगत रुक दूद्ध पीले बेटा क्या कर रहा है बहुत सारा काम है असा मत कर छोड नहीं पैले बहुत काम बहुत काम है पीले बेटा नहीं बेगा आई मासा इतनी देर होगे ले मैंने सब्सी काट्डी है यह सब काम तुझे करना चाहिए ना जा जल्दी से खाना बना और भजन के बापू को खेत में दिया देर हो गई बावजी चल आगे से जल्दी आना सुन रुख जारा अरे कुछ खा कर जा अबट बावची वो घर पे बहुत काम है मैं घर पे खालूंगी कैसी है मेगा मैं ठीक हूँ जेट जी बापू कह रहे है बैठने के लिए तो बैठना नहीं वो घर पे काम है मुझे लिकलना होगा जगत पूछ रहता है बापू दिल्ली कब बुलाएंगे और कितना वक्त लगेगा हम दोनों को यहां पर नहीं रहना है बस थोड़े दिन रुप जा मेगा दो पैसे गठा कर लेने दे उसके बाद मैं तुझे और जगत को भुला लूँगा अपने पास तुझे तो पता है मैं खुद तेरे भाई और उसके पतनी के साथ रहता हूँ बहुत छोटा सा कमरा है वहां अपना कमरा कब तक हुजाएगा थोड़ा टाइम तो लगेगा आसान नहीं है यहां किराय पे कमरा लेने के लिए बहुत सारा पैसा जमागरना पड़ता है हमारी बहुत याद आती है मैं कौन सा सुकून से हूं तुम दोनों के बीना है है मैं तुम आखे तरस गई त मैं ठीक हूं तेरी आवाज से लग रहा है तुकुछ चुपा रही है तकलीफे पर बता नहीं रही है नहीं कोई परिशानी नहीं है जगात दादा यह देखो यह ड्राइंग मैंने बनाई है इकना सुंदर है एला मेगा कि इसने पापो के जा कि आने की में मापो का घर हो हाल जाल पूछने के लिए तो जाओंगा यह ना शीवाने मेगा के बड़े हाल जाल पूछा जा जाने है प्रे चोटे बाई की बीवे अकेली बिचारी दिली जाते बगभजन कह कर गया था सबका ख्याल रखना तू भी ज एक बार खोच कबर ले आए गर पापू यह देखो जद्पर में सरकास अगा है हम भी चलेंगे ना हाँ और जगत को भी साथ ले जाएंगे जगत को इसाथ ले जाना मेगा को नहीं किया अनाप शनाब बात कर रहे है तू लटा तू आज इतने चुप क्यों है मेगा तो कु मा बोलने को कुछ है ही निए मा हूँ मैं तेरी फोन पर भी तेरी आवाद सब एचान सकते हूँ कुछ हुआ है क्या हुआ है बेटा कुछ बोल क्यों नहीं रहे है ससुराल वाले परिशान कर रहे है क्या वो पारवती बेन हो और रंचोड भाइसा ने कुछ उल्टाजिदा अब तो नहीं बोल दिया तुझे? नहीं, मा, ऐसी कोई बात नहीं है साफ साफ बता बिटा, दहेज मांगरें क्या वो लोग? मैं तेरी मा भी हूँ और तेरा बाप्व भी हूँ, बता मुझे, दहेज मांगरें क्या वो लोग? मा, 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 वा, मा का है अरे रसोई में होगी, देखना नहीं मिल रहा है, जा के दादी से पुझा दादी, मा का है अरे तहा होगी, होगी यहीं कई मैंने सब जगा ढूना, नहीं मिल रहा है बाहर जा के देख जा मैंने उधर भी देखा, नहीं मिल रहा है मैं जब उठा तब कमरे में भी नइटी भाबी, भाबी, भाबी आप यहा हो क्या, भाबी कि यहां क्यों आएगी सुभा उठे जो दर्वास अखुला हुआ था सब जगे देखा घर में आंगान में अगल बगल में नहीं मिली तो मुझे क्या देख रिये मुझे कैसे पता होगा वो का गई है एक काम करते हैं चल चल कर उसको ढूंद के बाबली होगी अचोल काका, अचोल काका क्या हुआ अरे, दिख़्ी के मेगा? पुआ अपके केत पार, आख लगाली कुद्गों क्या कहा रहादू? मिट्टी कर तेल डाल कर वह तरसे चल गई यहो मेगा! अचोल अचोल पतानी भाल साथ यह कैसे हो गया? सुबह जब हम सो कर उठे यह नहीं थी अर्वासा खुला उगा था बस तब इसे जूड रहे थे यह मेगा ने खुद मेगा ज़ाया होगा वह मेगा ने खुद मही जलाया होगा किसने कर देल का दबबा हमारे ही रसोही का है इस टोब के लिए इस्तुमाल होता है आत्मत्य क्यों कि दुमारी बाउने अथनी साब इसने ऐसा क्यों किया हम ते से सुबह से ढूंड रहे थे थे मुझे भी कुछ नहीं पता है साब मैं इसका जेट हूँ पर मैं मेरे बीवे और बच इसकी सास दी कोई आवज नहीं सुनी इसका बेटा वो तो एसके पास ही सुता है सब उसने भी कोई आवज नहीं सुनी कि अथने कह प्यालग मैं करी कि महां कि प्लिठ करी बह summer 3 Trackíb के आत्मत्य करिए बीसर क्यों क्यों कि मां मैं आख करूं क्या चगड़ा हुआ था क्या? नहीं रहे लटना, ऐसा कुछ भी नहीं हो. और चगड़ा होता तो आवास सुनाएधी थी. सुने से पेले भी कुछ भी नहीं बताया मेगाने. या, क्या बोल रहे हैं भईया? ऐसा केसे हो सकता है? मेगा, आत्मा, अत्या. मुझे भी कुछ समझ नहीं आ रहा, भजन. तेरी तो रोजबात होती थी ना, उसके साथ. तो फोन करता था, उसे. उसने तुझे कुछ कहा था. आप क्या पूछ रहे हैं? भईया, मुझे कुछ समझ में नहीं नहीं आ रहा है. या, किसी को अंदास आनी है, भजन, मेगा ने अपने आपको आग क्यों लगाई है? अभी जैसल मेर में उसकी महा तक बात पहुचा है. पुलिस कहे रहे हैं, लाज को पोस्ट मार्टम के लिए लेके जाना पड़ेगा. सबको थाने बुलाया है. भजन, तु भी जल्दी बढ़ मेरा जा. मेगा के परिवार के साथ, उसका भाई गुंजन भी इस सवाल का जवाब धून रहा था. या आखिर मेगा ने आत्मत्याक्यों की. मेगा की खबर मिलते ही, उसकी माँ गाहितरी जोहान तुरंट जैसल मेर से बाड़ मेर के लेनी को. जहां मेगा की लाश का पोस्ट मार्टम किया जा रहा था. मेगा गुलेरिया ने आत्मत्याक्यों की थी? इस सवाल के साथ एक और एहम सवाल खड़ा हो गया था. कि क्या मेगा ने वाकई आत्मत्या की थी? मेगा गुलेरिया ने आखिर आत्मत्या क्यों की थी? उसने एक कठोर कदम क्यों उठाय थी? या फिर ये एक हत्या थी, जिसे किसी ने बखुबी आत्मत्या का रंग देने की कोशिश की नहीं. मुर्डर है या नहीं या अनालेज करना बहुत मुश्किल है डॉक्टर विक्टिंग क्रिमा कर कहना है पीडी सूसाइट नहीं कर सकते डेड बड़ी बुरी तरह से जल चुकी है ऐसे में जलने से पहले अगर स्ट्रगल हुआ भी होगा तो उसका कोई निशान ढूंड पाना अब पोसिबल नहीं डेड बड़ी को दिखकर मैं इतना कह सकता हूँ कोई हातियार के इस्तेमाल नहीं किया गया है और अगर गला दबा करके भी मारा गया होगा तो भी अब पता नहीं चल पाएगा क्योंकि गले के आसपास का सारा मास चल चुका है तो आप कंफर्म कर रहे हैं कि ये सुसाइटी है नहीं कंफर्म नहीं कर रहा हूँ लेकिन डेड बड़ी को दिखकर लगता है कि ये सुसाइटी है मेरी बेटी को मारा गया है मेगा अत्मत्या नहीं कर सकती उसके साथ ससूर और वो जेट उसका पूपेंट उन्होंने उसे बाहर ढाला और बिलकर ये सम्दा तक रचा रहे हैं गायतरी जी हम रिकोर्ट लिख रहे हैं और सबसे सवाल किये जाएं क्या मेगा के ससुराल वाले उसे देश के लिए परेशान करते थे मेरी बच्ची पीतर ही पीतर सारे दुगतर दपा कर वैर्टी थी कुछ भूल ही नहीं थी पर उसके खामोशी में महसूस कर पाई और समझ कही थी कि उसे उसके सुराल वाले परेशान कर रहे थे देहेज वहेज की कुई बाप निये साथ मेगा से कभी अपने एक हेला तक नहीं मांगा अप लोगों कुछ नहीं किया तो ऐसे ही बिना बज़े आपकी बहु घनी रात में अपना बच्चा छोड़का घर से मिट्टी का तेल लेकर निकल गई खुद को जला अब उससे कभी कि माने कंचन मा और बापु का नाम लिया बज़र बोल भी यह सब दहिर मांग रहे हैं तुझे सामने आकर बोलना पड़ेगा बज़र तू बता क्या मा और बापु मेगा से दहिर मांगेंगे आप बताइए अगर कुछ हुआ नहीं तो नहीं देने ऐसा क्यों कि इसने हमें बिना बजा एक करब उठाया वज़र तू बोल तू इससे कुछ कहा था हुझे मेगा कोई तकलीर है वहां तेरी आवाज से लग रहा है तू कुछ चुपा रही है कोई परिशानी नहीं है सब तीक है बस हमें जल्दी वहां पर बुला लो है हलो मेगा कमरा देख लिया है किराय पर अगले महीने में ले रहा हूं दू हपते में गाव आ रहा हूं तुझे और जगत को लेने हैं मेगा अब तो खुछ है ना अब यही भी रहें के साथ में दिल्ली में और जगत के लिए अच्छा स्कूल भी देख लिया है मेगा कुछ बोलना है हां मेगा क्या हुआ है अपते पर से देकरो तुरी आवाज कुछ अजीब सी लग रही है मुझे कुछ हुआ है क्या कुछ कुली में आखके कुछ पाबुए घुरी यह मैं पाबुए घुए और जानी हुआ है नहीं मां का, एक धेला तक नहीं लिया उससे, अगर हमने उससे कुछ लिया होता तो आपको पता चलता, हाँ, ब्याहा के पहले एक साइकल उन्होंने ज़रूर दी थी, लेकिल आप मेगा की मां हम पर दहेज उत्पीडन का केस लगा रही है, नातुर आमजे, आप इंस्पेक् बीच में कोई गड़वड तो नहीं थी, इसका जवाब तो आप लोगों को देना होगा, कि अचानक योई मिठी का तेल लेकर के आपकी बहु खेत में योई शोकिया तो अपने आपको आग नहीं लगा लेगी ना, हमारे घर में उसके किसी से कोई बात चीथ नहीं, अगर ह हुई होती तो हमको पता चलता कि उसके दिमाग में क्या चल रहा है, तो हम लोग उसे कम से कम उसे समझाने के कोशिश नो करते हैं, यह को भई हम पंचायती के मुखिया भले ही हो, परे देहज के दवाओ में आतमत्या का मामला है, तो हम पुलिस पे जोड़ते ही नहीं कि अजय को अजय को बात तो पता रही है, लेकिन एक बात पक्का है कि इस पुलिया खांदान में कुछ तो बाते हैं जो अंदर इंदर पकरें, मतलब साब बजन काफी टाइम से सहर से बाहर काम करता था ऐसे में उसकी जवान भी भी घर पे अकेली रहती ती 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 और तो और साब, भुपेन अपने बेटे राकेश के साथ जगत को भी मिला दिखाने ले जाया करता था, साथ में मेघा भी होती थी देख साफ साब बता तेरा इशारा किस तरफ है, घर के अंदरी को चल रहा था, ये भुपेन ने कुछ किया साब, वही तो बात है, कोई भी साफ साब कुछ नहीं जानता है, यहां तक की भजन को भी इसके बारे में कुछ नहीं पता है, मैं तो कहता हूं साब, इन सब को उठा के धुलाई कीजिए, सब कि सब सच बता देंगे मेगा गुलेरिया के ससूर रन्चोड गुलेरिया, सास पारवती गुलेरिया और ननत कंचन गुलेरिया पर तहेच मांगने और उसे अत्मत्या करने के लिए उक साने की धराएं लगाई गloo आप अच्छे तरह जानते हो जीजाजी कि आपके परिवार वालों ने मेरी बहन को मजबूर किया कि वो घुद की जान ले ले इसमें एक महीन है से मुझे लग रहा था कि कोई बात है जो जसके वज़े से वो बहुत दुखी है और वो घुल कर पता नहीं पा रहे है अब आप अई gì अज़े है एक मास pace ज़े साथ ए यह अफने आप यूली बहुती मेटे मेगा के साथ द्याए कर रहे हैं अटमात्या क्यों की उसने यह बता हो बच अछ अच्ले फोन पे चुकी साथ के बैटे तषी बैटे बचाय नहीं रहे है इस अब कईता मशो नहीं हो और आपके शब्राइब साथ, मुझे नहीं पता। मैंने कई लगमार कुछा है कि क्या बात है मैंगा बता। लेकिन इसकी खामोशी नहीं टूटी। लेकिन इससे बात करते वक्त मुझे तक्लीफ में तु थी। इसकी मान अपने बयान में कहा है। यूसे पता चल गया थै। यूसकी सचुराल में दहिच मांगा जागा है। तुमने कितने मांगे थे बाचानी। कोई दहिच नहीं भांगा साथ। कैसी बात कर रहे हैं याप। मैं तो मेघा से पार करता था और। बहुत पार। मैं उसे दिल्ली भी ले जाने महाला था। कम्रा भी देख लिया था। अनो उसको भोला था कि कड़ते हैं cin तो अग्त बहूंगा उसे लेने लें लेखो एक महीने से मेगा गुलेरिया अपने पती घजन गुलेरिया से फोन पे बात करते वक्त तकलिफ में थी भजन गुलेरिया ने ये बयान दिया है उसे सब पता था लेकिन भजन गुलेरिया एक बार भी दिल्ली से वापस अपने गाउं आकर अपनी पत्नी के आमने सामने बैठ कर ये नहीं पूछता कि उसकी तकलिफ क्या है मेगा के पती भजन को ये कभी समझ में नहीं आया या आखिर उसकी पत्नी ने उसे अपनी तकलिफ के बारे में क्यों नहीं बताया मेगा के ससुर, सास और उसकी ननत पर आत्मत्या के लिए उकसाने का आरोप लगा था लेकिन वो शुरू से ही इस बात को मना करते आ रहे थी कि उन्होंने कभी भी मेगा से दहेज की मांग की थी उनके बयान दर्ज किये गए जिसमें उन्होंने मेगा को आत्मत्या के लिए उकसाने के इल्जाम से साफ इंकार किया थी वो इस अफराद को सुईकार करने के लिए बिल्कुल भी राजी नहीं. मेघा किसी बात लेके परिशान थी. लेकिन किस बात को लेके परिशान थी ये बता पाना मुश्किल है. मतल offset दहेश के अलाबा भी कुछ और था. अब यह मैं कैसे बताऊं सा. हा लेकिन मैने कई बार उसको रास्ते में दिखा था जब वो अपने ससूर के लिए खाना लेकर राती जाती था तब उसका चेहरा कुछ उखड़ा उखड़ा सा रहती अच्छा ये बड़ा भाई भुपेन ये अपने परिवार के रहता है कानी के है ये उनके परिवार का किसे होने वाली आमंदनी का जादा हिस्सा बोलेगा उसने अपना घर भी बन बाया और परबार के साथ रहने उसने चला गया नतुराम जी क्या सच में मामला सिर्फ दाहिच का है अब केस तो इसी का बना है तो आमे लगा ये होगा आपको कुछ और लगता है क्या तो ये व कि हुआ बता दिया था कि हमारे पास क्या और जो टे सके थे वो डिया भी था अब पात साल बाद, ऐसे कैसे वो देज की मां कास रखते हैं? मा, तू रहने दे, बाद और बिगड जाएगी. क्यों बिगड जाएगी? कुछ और बात है, क्या? क्या हो रहा है वाहाँ? कुछ बताएगी भी? कुछ नहीं है, कोई बात नहीं है, तू रहने दे, सब ठीक है. नातुराम जी, आपके गाउं के घर में गवु परिशान थी, पुरे गाउं को इसकी ख़ब भी थी, लेकिन वक्त रहते हैं, किसे लिए भी कोई शिकायद दर्ज नहीं किया. मेगा ने की क्या, मेगा की मा को पता था, उसने की क्या, चाओ हम बहुत दुखी है, कि गाउं में बभु के साथ ऐसा कुछ है, भजन बहुत महनती है, ठीक है. अब बिकरम जी, जी, आप भूबेन के साथ थोड़ी सक्ति कीजिए ना, क्यों, वो को जानता है, इसलिए तो कहा है, सक्ति कीजिए, अलग रहता है, लेकिन है तो एक ही परवार का, आप सक्ति करेंगे तो साहिद कुछ निकल के आजा, दहेच की मांग के अलावा क्या कोई और बात भी थी, जिसकी वज़ा से मेघा गुलेरिया परिशान थी, और क्या ये बात कभी सामने आप आएगी, क्या इस बात का तालुक मेघा के जेट भुपेंद्र गुलेरिया से था, माँ, भजन भया ने भी अमरा साथ नहीं दिया, मेघा ने जैसे अपनी माँ को बताय अपनी गई है क्या, मुझे नहीं मालो, मैंने जगत से बार बार पूछा पर वो कुछ कह नहीं रहा है था मा वो तकलिफ में थे क्या बिटा, दाती और दादा ने मा को बहुत परशान किया था मा पर चिल्ला ही थी क्या, ते लोगा कुछ बोला था ममाने, बड़े पापा ने मा को कुछ कहा था क्या, मार हो रही थी क्या कई बार जब मेघा को अपने में के जाना होता था, मैं खुद उसे यहाँ बाड मेर से जैसल मेर छोड़ करा था मैं अलग रहते थे साब, मगर घर किसी भी परिवार के बीच, किसी के लिए भी दिल में कोई दरार नहीं थी मैं जैसे अपने बेटे राकेश को कही घुमाने ले जाता या मेले मेले के जाता था, तो उसके साथ जगत को भी ले जाता था साब और क्या क्या करते थे आप क्या मतलब है साब आपका जो भी पूछना है साफ साफ पूछे साब इत्तो आप लोग ने मेरे माँ बापू और बहन कंचन को अपनी हिरासत में रखाए दहेच के आरोप आप ही सूचे साब एगर उनोने मेघा से दहेच मांगा होता तो मेघा इतनी ब़ापने मैके जाती थी कभी उसने अमनी मा से क्यू नहीं का फोन पर इतना बात करती थे, खास उसके लिए भजन ने घर पर फोन का कनेक्शन लगाया थे, फोन पर किसी को बता दे, लगर नहीं बता है, मैंने ही जानता साब आपको ये सब किस ने बता है, अच्छी भली खुश थी मेगा हमारे गर में, सब उसका ख्याल रखते थे, जग किसी को बताना नहीं चाहती हुए, अगर अब हम क्या करे साब, मैं मेरा पूरा परिवार जेल में सड रहा है, बेल नहीं हो पारिया, अगर शादी के साथ साल में लड़की के साथ दहिच के लिए कुछ होता है, तो आरोपी लंबे वक्त के लिए अंदर जाती है, मेगा के अगर शादी को भी साथ साल पूरे नहीं हो, बोल जाओ, तुमारे माँ बापो बहन भाराई, मेगा ने पता नहीं क्या कह दिया उसे फोन पर, ऐसा केस बना दिया कि किसी को बेल नहीं मिल पारी है, उपर से तु ये बयान देकर आया कि मेगा तकलीफ में थी, मेगा और सच बूलने से जो माँ बापो और कंचन तकलीफ में आ गए उसका क्या, देख भजन, अब जब मेगा मर चुके है तो तु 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 अपना मूँ बंद रखना चाहिए था, ये सच और जूट एक तरफ है, मगर जब परिवार की बात आती है तो तो अगर अब तु अदालत में ऐसा कुछ नहीं बोलेगा कि मेगा ने तुझ से कहा था कि वो तकलीफ में थी, तेरी बीवी अब मर चुकी है, मगर माँ बापो और कंचन अभी भी है, अगर उन्हें कुछ भी हो आना तो उसका जिम्मेदार तु होगा समलगे जाए, खुष्ण रहु सुनो, सुनो एक पती का अपनी पत्नी के लिए प्रेम, उसके अपने परिवार के प्रती निष्ठा के बीज दिवार बनकर खड़ा होने जा रहा था इनसाफ का तराजू किसी भी तरफ जुके, पर फैसला भजन गुलेरिया के दिल को चीर कर रख देने वाला था यहां पर हर कोई एक ही बात बोल ला है, मेगा परेशान थी, तकलिफ में थी, मेगा गुलेरिया से गुलेरिया परिवार वाले दहेच की मांग कर रहे थे, और दहेच के लिए उसे टॉर्चर कर रहे थे, जिसकी वज़े से उसने आत्मात्या की, लेकिन यहां इस बात को सा खुला पाया गया आठ सितमबर की सुभा, मेगा गुलेरिया कहीं भी किसी को भी नहीं मिली, ठूडने पर भी नहीं, और खेतों में मिली, वो भी जली हुई हालत, एक 23 साल की और जिसने अपनी मा से साफ साफ कहा था, उसकी मा यानि की गायतरी जी ने अपने मांग की थी, और यही बात उसने पोल्ट में भी कही थी, लेकिन सबूत कहां है यो रहनो, मेगा ने अपनी मा के साफ फोन पर बाचित की, ये सबूत नहीं हो सकता, पर उसने सुसाइड किया है, ये बात तो सामने है पुरोईत, क्या ये सुसाइड की कोई और वजय हो सकती कोई मतभेद हो सकता है, कोई दबाउ हो सकता है, किसी किछम का संगर्श हो सकता है, या फिर ये भी हो सकता है, कि उसकी मानसिक स्थिती ठीक नहो, कुछ भी हो सकता है, ये ये रहनोर, क्योंकि आत्मात्या का कारण पष्ट नहीं है, ये रहनोर, मुरुतक महिला को ऐसी किसी मां से नहीं पोन पर बात करते हुए कई बार अपने पती से भी किया था आपने अपने स्टेटमेंट में बताया है कि मेगा गुलेरिया के साथ तकरीबन 7 से 10 वरतबा आपकी फोन पर बात हुई थी और इस दौरान आपने महसूस किया था कि वो किसी परेशानी में है beispielsweise मेगा तो अधालत को बताईये तरह वो परेशानी वो तकलीफ क्या थी परिखाल से गवा को बात करने दी जाए तो अच्छा होगा यह बात सच है कि मैं अपनी पतनी मेगा से कई बार फोन पर बात किया करता था और उससे बात करते वक मुझे कई बार लगा कि वो तकलीफ में थी आपने यह बत इसलिए बता ही क्योंकि आपको ऐसे लगा था या मेगा ने आपको बताया था मैंनो से कई बार पूछा लाकिन उसने कभी नहीं कहा कि मा बापू या कंचन ने दहेश की कोई बात कि उससे तो क्या आप कोट को यह बता सकते हैं कि मेगा किस तरह की तकलीफ में थी या फिर कोई और वज़ा थी अरे भाई आप तो यहीं थे ना गाओं में मेरे शहर जाने के बाद ऐसा क्या हुआ कि मेगा ने जो हुआ उसे बूल जा आप कुछी नहीं हो सकता बहतर यही है कि तू अपने आपको संभाद जगत की जिम्मेदार है तेरे पर अरे भाई मेगा ने आत्मात्या कर ला और पुलिस वाले मेरे घरवालों को जिम्मेदार तेरा रहे अईसे में सच क्या है जूट क्या है जाने बगार तो उचना कैसे छोड़ दूँ आप ही बता दो रिपीट पीछे मेरे घरवालों ने मेगा के साथ कुछ किया था क्या मुझे लगता है शायद मेगा तेरे घर में खुश नहीं थी कोई तो बात थी जो उसे खाय जा रही थ थी में मेगा ने कभी आपको बताया या आपने देखा हो अब शायद शायद क्या हरी भाई शायद क्या शायद उसे तेरे घरवालों के कोई बात पूरी लगी थी अब किसने क्या किया मुझे ये तो नहीं बता हा लेकिन वो जल से जल तेरे पास शहर में आना चाहते है मुझे हाँ उदास उदास ही रहती थी मेगा लेकिन मैंने भी कभी कुछ पूछा नहीं और आप जो तेरे घरवालों पे आरोप लगा है कभी सोचा नहीं था कि तेरे माँ बापो कंचन मेगा के साथ घर के अंदर ऐसे वेवार करते होंगे मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है एक ऐसा कुछ करने से पहले एक बार मुझसे बात क्यों नहीं की लेकिन अब जो दहज की बात सामने आई है शायद शायद? शायद क्या काकी? भजन, तू अपने गहरवालों के साथ परा आई है देख मेगा तो चली गई अब वो आपस नहीं आएगी मैने जानता की मेगा ने आत्मात्य क्यों की अगर ये हत्या है एसा साबीत करने के लिए कोई सबूत ही नहीं है इसी नहीं तो कहा कि अगर ये हत्या है तो लाश इतनी बुरी तरह से जली हुई हालत में मिली है कि किसी भी प्रकार की कोई जोट या कोई निशान इसका पता लग पाना बहुत ही मुश्किल था यूरानर इस पूरे मामले में दो बाते बहुत एहम है जो अभी तक साबीत ही नहीं हुई है पहली बात आईपीसी सेक्शन 498-A इस पूरे मामले में दहेच के मांगे जाने का कोई भी सबूत नहीं है दूसरी बात आत्म हत्या के लिए उक्साने के इस दोनों बातों को प् जिन्दगी में एक मजबूत मा एक देखबाल करने वाला पती भी था लेकिन इन दोनों को भी उसने कुछ नहीं बताया था यह नहीं बताया था कि उसी साथ, ससूर और ननन्द दहेच के लिए उसे टॉर्चर कर रहे है इसके पती ने अदालत में बताया कि वह अपनी पत् उसने अपनी जान ले लेकिन इसका यह मतलब तो नहीं होता ना कि उसके ससुराल वालों ने दहेच के लिए उसे टॉर्चर किया और उसे आत्मात्या करने पर मजबूर कर दिया यह नहीं लेकिन और एक बात है जो असामान्य नहीं ऐसी कई सारी बीमारिया है जिसके बारे म महिला यह उचीत नहीं होगा यूरान में आत्मात्या कर लेना बहुत दुखत ही उससे भी दुखत बात यह है कि वह एक माँ भी थी उसे नजाने किस परिस्थिती नहीं यह कदम उठाने पर मजबूर किया लेकिन इस बात के कोई पुखता सुबूत नहीं है जो वास्तों में सुनिश्चित कर सके कि मेघा गुल मेघा का ठीक से खयाल नहीं रख पाया तुम्हें और तुम्हारे परिवार को कभी माफ नहीं करूं कि बज़े मेघा मेरी इकलौदी बेटी थी तुम सब ते उसे मार डाला अबसे हर दिन में भगवान से यहीं मांगूगी बज़े कि तुम सब के जिंदगी बत से बत्तर बना दे इतनी थकलिफ दे कि तुम्हारा जीनाथ दुषवार हो जाहें तुम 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 और तुम're सारे परिवार का विनाज हो जाये बजन गुलेरिया और उसके परिवार के लिए जिन्दगी अब आगे कभी भी आसान नहीं होने वाली है भाई यह दो फिलो चावल देना माप करना लता भे पंचायत ने गुलेरिया परिवार का भाईसकार किया कोई भी लेंदेन से मना किया मैं आपको कुछ भी नहीं देशेगा माँ माँ दुका अंदर ने हमें कुछ भी देने से मना कर दिया है क्यों पंचायत का फैसला है कि हमारे परिवार को कुछ नहीं देगा हदालत ने छोड़ दिया है इसका यह मतलब नहीं है कि तुम लोग बेकसूरो मेगा के माँ जैसलमेर में रहती है अब वहा के पंचायत का फर्मान हमारे गाव के लोगों पर क्यों लागू कर रहे है तुम लोगों ने उनकी बेटी को तकलीफ दी है जान से मारा है हमने नहीं मारा उसे मैं मा, बापु, कंचन, हमने मेगा को कभी कोई तकलीफ नहीं दी और उससे कुछ भी नहीं मांगा कभी तेहज के अलाबा और भी बहुत सारी बात है सुनने में आई हैं क्या सुना है अपने? कि मेगा के साथ गर के अंदर अवद्र ब्याबार हुए क्या बख्वास कर रहे है अपनातुराम जी बाजन तो कुछ बोलेगा नातुराम जी जो कुछ भी वगवा उसका हमें बहुत दुख है मेगा के जाने का गम सबसे ज़ादा मुझे है और ये गम संदगी पर सताएगा मुझे गल्ती मेरी है कुसूर बार मैं हूँ उसको छोड़के मुझे शहर जाना ही नहीं चाहिए था मुझे उसके साथ रहना चाहिए था यहीं काओ में पंचायत ने भजन और भुपेन की विंती को मान लिया और उनके बहिशकार करने के फैसले को वापिस ले लिया लेकिन अब भी इस परिवार की जिंदगी में कुछ और ज्यादा तबाई आनी बागी था क्ला रड़्र भास कर्धीब के अधरवालने कंचं से रिष्टा तोड़ आया वजन यह जह जा जाकर और एए वह proved那ट के गँषय पान कुछ अधां को मैंने भोल पाओवा कि हम अ ठपनमगद्टारफ झाट झाल donut ङाटटार भातए झाल・・・ माँ बहुत याद आती है बापू मुझे भी याद आती है माने असब क्यों किया बापू मैं रात को उसको पकर कर सोया था कि अच्छा पापू उसना सब क्यों किया मेघा गुलेरिया ने आखरात्मत्या क्यों की ती उसने कठोर कदम क्यों उठाया सच तो यह था कि इस कहानी में दहेच की कोई बात ही नहीं ती इसी की तरफ से दहेच की कोई मांग नहीं की गई था मेघा का पती भजन समझ ही नहीं पा रहा था कि मेघा की आत्मत्या करने की बजए क्या थी और उस बजए को जाने बिना उसका मन शांत नहीं पूरा था इसलिए उसने उस सच का सामना करने की ठानी जो उसके मताबिक मेघा की आत्मत्या का कारंट हो से था मेघा की मा ने मुझे श्राब दिया था तेक बापो भी चला गया और मा भी चले गई मा और बापो अंदर से तूड़ गए था बाजन मेघा रोज मेरे सपने में आती है और मैं हर बार उस से पूछता हूँ कि उसने इसा क्यों किया इस अब देहेद के वज़े से हुआ था मैं नहीं बानता मैं चार साल यही भी था सबके साथ मा बापो या किसी ने कभी दहेद के कोई बात ही नहीं कि आश वो हमें बता के जाती कि वो ऐसा कुछ करने वाली क्यों करने वाली कि आश हम उसे रोख पाते है एक बात पुछी हुई है मैं जानता हुब भजन कंचन की शादी करनी है मैं लड़का दून रहा हुआ तू भी जानता है असान नहीं है अगर अभी भी तेरे लड़की दूनना मुश्किल नहीं बजाए तेरे उपर कोई हारोप में तू दूसरी शादी कर लिए और हाँ मैं आप से भी कुछ पूछना चाहता हुआ है पुरा गाउ मुझ से पूछना चाहता है तब बाते भी करते बस अभी कोई मूपे ने कहता है नता ने भी कई बार आड़े तरीके से पूछने की कोशिश किया तूम पूछना चाहता है ना तूम किया मैंने या बापुने कभी भी मेगा के साथ कुछ गलत किया वो खामुश थी मैंने कई बार कोशिश किया लेकिन उसकी खामुश ही नहीं तूटी मुझे कुछ बताने से मैंताने से ज्यादा खुदको आग लगाना असान लगा सोचकर भी रूख अब जाती है ना दर्द ना करा होगा मैंने या बापुने मेगा के साथ कुछ गलत नहीं किया हम जानते थे कि वो दुखी थी कई बार उससे उसका हाल पूछने के भी कोशिश कीती है जगात कि दादा यह देखो यह द्राइंग मैंने बनाई है इतना सुंदर है है ना मेगा मेगा इधर देख रहा हूं आजकल तु जुछ उदास से रहती है नहीं पाबुजी ऐसी कोई बास नहीं प्रेटे मां के घर जाना चाहती है तो जा हो आप कुछ दिन वही रह लेना नहीं बाबुजी मैं ठीक हूं नहीं बटा ठीक तो नहीं है जब भी दुखाना देने आती है मुर्जाई से रहती है कहीं कंचन ने तो कुछ नहीं का या पार्वती ने कुछ कह दिया नहीं बाबुजी बापु ने मुझसे कहा था पता कर अई बार मैंने उसके साथ हसी मजाग करने की कोशिश तो चाहता था इसका दिल बहल जाएगा बापु के कहने पर कई बार उससे कहा तुमारी मा के पास जैसल मेर छोड़ाता अगर उसके मूपर वही खामोशी बंदी रही तो जब आप लोगों को पता था तो आप लोगों ने मुझे क्यों नहीं बताया क्या उसने तुझे कभी बताया फिर तो रोज बात होती दी ना उसके साथ जबकि उसकी आवाज सुनकर तुझ जान गया था कि वो ठीक नहीं है पता नहीं क्यों खामोश रही आप करने भी आप अने आप पर और बाप उपर जो बीद गया तो बीद गया बजन वर उसने ऐसा क्यों किया यह जानने के लिए जितना तू अंदर से तिल मिला रहा है ना नहीं हम भी बेचा हैं तो फिर उसने ऐसा क्यों किया भईया जब कोई तकलीव ने थी उससे घर में तो बिना कुछ बताया है किसी को ऐसे रात में अचानक मेगा ने ऐसा कदम क्यों उठाया यह बात सिर्फ और सिर्फ एक ही आदमी जानता था पर क्या वो आदमी सामने आकर कभी सच बोलता है मुबारा को कमल लड़का हुआ है चंदा कैसी है? मा और बच्चा दोनों एकदम स्वस्त है यह आधा तुझ पर गया है और आधा मुझ पर गया है यह देख चंदा मुझे तो लगता है पूरा तुझ पर ही गया है कमल क्या चंदा की सिर्फ शकल मेगा गुलेरिया से मिलती थी? यह पर वो मेगा गुलेरिया ही थी जो चंदा बनकर जी रही थी? यह अपने आप में एक अनोखा मामला था एक ऐसा मामला जिसने कई जिंदगीयां तबाह की थी और शायद आगे भी करने वाला था कल राद 11 बजे इस केस के दूसरे और आखरी भाग में हम इस कहानी की लंबी यात्रा को उजागर करेंगे जो साल 2003 से चली आ रही थी और जिसने कई विचितर मोड लिये थी अब मैं अनूप सोनी आप से विदा लेता हूं फिर मुलाकात होगी और याद रखें क्राइम और आपके बीच में सिर्फ इतना फर्क है कि आप कितने सतर्क हैं सतर्क रहें सुरक्षित रहें जेह कि कर दो जेह